पहले भी हमने करा लिया, सब लोग एक ही चीज़ लिखते हैं, सब डॉक्टरों की एक ही आदत होती है, बस जांचें कराओ। वहाँ थेरेपी जब करी जाती है उसकी स्पेशल एजुकेशन की ज़रूरत है तो स्पेशल एजुकेशन करी जाए, ऑक्यूपेशनल थेरेपी की ज़रूरत है तो ऑक्यूपेशनल थेरेपी करी जाए।
नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जिन बच्चों को ADHD होता है, ADHD में तीन चीज़ें होती हैं, हाइपर एक्टिविटी मतलब चंचलता, इम्पल्सिविटी मतलब शांति की कमी और इनअटेंशन मतलब ध्यान की कमी। अब बहुत बार ऐसा होता है कि इसके D S M five criteria हैं जिसके ऑलरेडी वीडियोज़ हैं जो तो मैं लिंक में डाल दूंगा, तो उसके बारे में हम डिटेल में बात नहीं करेंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कौन सी जांचों करने की ज़रूरत पड़ जांच करने की ज़रूरत पड़ती है बच्चे में इसको ADHD है। बट इसमें मैं इंटरेस्टिंग एक दो एक्सपीरियंसेस आपके साथ शेयर करूंगा। एक बार क्या हुआ, एक अच्छे लेवल के एडवोकेट थे, वो मेरे पास आए और उन्होंने मुझे दिखाया और क्लियर कट ADHD था और बच्चा बाकी हर एंगल से नॉर्मल लग रहा था। तो मैं लगा इसमें सिर्फ ADHD है तो इसकी इस तरह से मेडिसिन स्टार्ट करते हैं और बच्चा सेटल हो जाएगा। और बच्चे की उम्र भी शायद आठ नौ साल के आसपास थी, तो इसका मतलब उसमें लर्निंग डिसेबिलिटी, ऑटिज़म वो सब दिख रहा था कि नहीं है। तो वो मुझ पर नाराज़ हुए कि डॉक्टर राजीव आपने कोई असेसमेंट ही नहीं कराई, कोई टेस्ट ही नहीं कराया और उसके बाद आपने कैसे कह दिया कि मेरे बेटे को ADHD है। मैंने कहा ये तो मैं फंस गया, अब क्या करूं। तो एनीवे वो हमसे नाराज़ हुए और हमें छोड़ के चले गए। उसके बाद वो किसी और थेरेपिस्ट के पास गए, उन्होंने महंगा सा उनको एक टेस्ट लिखा और उन्होंने भी कहा कि ADHD है और दवाई वही लिखी जो कि मैंने लिखी हुई थी। अब उसके बाद जो उन्होंने फर्दर असेसमेंट बताया तो वो उनके बजट से थोड़ा बाहर चला गया। तो इसके बाद फिर वो दोबारा हमारे पास वापस आए, बट उससे हमने भी एक सबक सीखा, कहीं मेरी भी उसमें गलती थी। होता क्या है कि जब पेरेंट्स आते हैं तो एक असेसमेंट अगर हो जाती है जो प्रोफेशनल स्टैंडर्डाइज टेस्ट होता है जिसमें पेरेंट्स की इन्वॉल्वमेंट भी होती है, बच्चे की इन्वॉल्वमेंट भी होती है। अब केस कई बार केस दोस्तों इतना क्लियर कट होता है कि ना पता लग जाता है, और कई बार क्लियर कट नहीं होता तो हम खुद बोलते हैं कि प्लीज़ टेस्ट करा लीजिए, इसके बिना बात नहीं बनेगी। बल्कि मैं सारिका मैम से चाहूँगा कि वो कुछ और भी चीज़ें ऐड करें कि ऐसा क्यों होता है कि कुछ ADHD बच्चों में आईक्यू टेस्ट की ज़रूरत पड़ती है, ऐसा क्यों होता है कि कुछ ADHD के बच्चों में एजुकेशन असेसमेंट की ज़रूरत पड़ती है, और कहीं ना कहीं कभी ना कभी दोस्तों ऑटिज़म या कुछ और थेरेपिस्ट असेसमेंट की ज़रूरत भी पड़ सकती है। तो मैं इसको ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करना चाहता, बट ये है कि उनके बाद हमने भी थोड़ा नॉर्म बना लिया कि बच्चा, और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ भी है ना दोस्तों, दवाई जो है वो काफ़ी लंबी चलने वाली है, कई साल तक चलने वाली है, तो और ADHD का टेस्ट बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं होता, तो उसमें अगर हम करा लेते हैं और साथ में अब तो आईक्यू और बाकी सारी चीज़ें भी कराते हैं, क्यों कराते हैं और उसका क्या बेनिफिट होता है, इसके बारे में हम जानेंगे सारिका मैम से।
दोस्तों जैसा सर ने बताया कि उनके माता पिता ने बोला, तो ये एक तरीके से हमारी लर्निंग हुई। सर ने कहा कि उन्होंने सीखा कि जांच क्यों आवश्यक है।
और दूसरा प्रश्न सर का ये था कि क्या हर बच्चे में एक ही टेस्टिंग होती है या कॉम्बिनेशन ऑफ टेस्टिंग होती है? ये बिल्कुल सही बात है कि हर बच्चा अपने में कस्टमाइज्ड है, उसकी अपनी एक समस्या है, तो टेस्ट भी कस्टमाइज्ड होता है। यहाँ पर मैं एक एग्जांपल दूंगी कि एक माताजी पिताजी दोनों आए और उन्होंने को पूछे कि पहले भी वो दिखाकर आए थे अपने किसी दूसरे डॉक्टर को, जहाँ पर लिखा गया था कि बुद्धि की जांच करी जाए और साथ में ADHD और ऑटिज़्म का भी टेस्ट किया जाए और ओटी का टेस्ट, ओटी असेसमेंट भी हो। लेकिन उन्होंने मुझे बताया नहीं। कई माँ बाप सोचते हैं कि अगर हमने पहले बता दिया तो ये भी वही लिख देंगे। ठीक भी है, उनकी क्वेरी हो सकती है या वो सेकंड ओपिनियन के लिए आए हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो पहले की चीज़ बताएं। जब मैंने उनका पूरा डिटेल में उनकी बात सुनी, पूरी उनकी हिस्ट्री ली, बच्चे को देखा, बच्चे से बातचीत करी, तब मुझे समझ में आया कि बच्चे में ADHD बहुत अधिक है और जिसके कारण वो बच्चा अच्छे से अपनी पढ़ाई लिखाई नहीं कर पा रहा और अपने दोस्त नहीं बना पा रहा। तो मैंने उनको बोला कि हाँ, आपके बच्चे को ADHD है, जिसके कारण उसके ये सारे एरियाज़ में फ़र्क आ रहा है, तो आपको बच्चे की बुद्धि की जांच करानी होगी, ADHD की टेस्टिंग करानी होगी, एजुकेशन असेसमेंट, क्योंकि वो पढ़ाई अच्छे से नहीं कर पा रहे, और जिसके कारण उनकी मम्मी ने सबसे ज़्यादा, मतलब अगर माता पिता ने कहीं ना कहीं कोई दर्द सहा होगा तो उन्होंने अपने बच्चे को होम बेस्ड एजुकेशन स्टार्ट कर दी। उन्होंने स्कूल से नाम ही कटा लिया, कहती है कि ओपन से पढ़ाएंगे आठवीं के बाद, पहले मैं एट्थ तक बच्चे को स्वयं ही पढ़ाऊंगी, कौन रोज़ रोज़ टीचरों की बातें सुने। माता पिता उनका अधिकार है ये, तो उन्होंने ये निजी अपना फैसला कर लिया। पर मैंने उनको लिखा हुआ था टेस्टिंग के लिए आईक्यू, ADHD, एजुकेशन असेसमेंट, और बच्चा बिल्कुल भी बैठ नहीं पा रहा था, टिक ही नहीं रहा था, तो साथ में मैंने ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट के लिए ओटी असेसमेंट भी लिख दिया। पर उनका प्रश्न सेम था क्योंकि उन्होंने पहले भी उनके पास लिखा हुआ था। वो मेरे चैम्बर से उठ के डॉक्टर राजीव के पास चले गए और उन्होंने सर से बात करी। सर ने भी सेम चीज़ दोहराई कि आपको ये टेस्ट कराने होंगे क्योंकि बच्चा का व्यवहार दिख रहा था। माता पिता घर चले गए और उनका एक फ़ोन आया मेरे पास कि मैडम आपको जब इतना क्लियर कट दिख रहा है कि मेरे बच्चे में ADHD है तो उसकी दवाई दिलवाना डॉक्टर राजीव से, क्या टेस्ट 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 कर रही हो। और पहले भी हमने करा लिया, सब लोग एक ही चीज़ लिखते हैं, सब डॉक्टरों की एक ही आदत होती है, बस जांचें कराऊँ। मैंने कहा कोई बात नहीं मैम, पर मुझे ये जांचना है कि आपके बच्चे की बुद्धि ऐसा तो नहीं कि सामान्य से ज़्यादा अच्छी है जो वो कर नहीं पा रहे, यानी कि वो बच्चा एवरेज आईक्यू से अच्छे आईक्यू का हो या उसकी बुद्धि सामान्य से कम हो जिसके कारण भी वो पढ़ाई नहीं कर पा रहा हो, इसीलिए पढ़ाई नहीं कर पा रहे तो उसके शरीर में ज़्यादा हलचल है। कभी-कभी कॉम्बिनेशन होते हैं बुद्धि की क्षमताओं के अनुसार।
उन्होंने कहा नहीं तो एक काम करो, सिर्फ ADHD की जांच कराओ, उसी से सब कुछ मालूम पड़ जाएगा कि टिक के नहीं बैठ रहा, ध्यान नहीं दे रहा, इम्पल्सिव हो रहा है, बस इसी से दवाई मिल जाएगी और दवाई मिलते ही ये ठीक हो जाएगा। बिल्कुल, अब हमने तो वैसे भी स्कूल से नाम ही कटा दिया, अब क्या ज़रूरत है उसकी बुद्धि की जांच कराने की, हमारा बच्चा बहुत इंटेलिजेंट है। ये तो उन माता पिता का खुद का स्वयं का निर्णय था। लेकिन दोस्तों एज ए प्रोफेशनल मैं आपको सब लोगों को, सारे माता पिता को मैं ये सलाह देती हूँ कि अकेली एक टेस्टिंग से कुछ नहीं होता, कोई कॉन्क्रीट ठोस निर्णय पे हम नहीं पहुँच सकते हैं। तो हमें हमेशा बुद्धि एक ऐसा बेस लेवल है जिससे हम ये जान पाते हैं कि अगर सामान्य है और ये व्यक्ति को ये तकलीफ़ नज़र आ रही है कि ADHD है, तो इसका दवाई का कितना रोल होगा, थेरेपिस्ट का कितना रोल होगा। कभी-कभी ये देखने में जब टेस्टिंग पूरी की जाती है तो लगता है कि बच्चे में बुद्धि ठीक है पर वो पढ़ाई नहीं कर पा रहे, इसलिए ज़्यादा हाइपर एक्टिव और इनअटेंशन पे कर रहे हैं, क्योंकि उनका मन ही नहीं लग रहा पढ़ने में, तकलीफ़ उनकी यहाँ पर है, इसलिए उनकी ADHD जो लोगों को दिखाई दे रही है वो ज़्यादा है। तो क्या उनको हम बताएंगे कि आप लोग ना मेडिसिन को थोड़ा बाद में देखें, पहले थेरेपी करा लें, तो उसमें डिफरेंस नज़र आता है। क्योंकि कुछ पेरेंट्स बहुत ही मेडिसिन के लिए रिजिड होते हैं, वो कहते हैं नहीं इतनी कम उम्र में दवाई देंगे, कुछ और ऑल्टरनेट बताओ। तो वहाँ थेरेपी जब करी जाती है, उसकी स्पेशल एजुकेशन की ज़रूरत है तो स्पेशल एजुकेशन करी जाए, ऑक्यूपेशनल थेरेपी की ज़रूरत है तो ऑक्यूपेशनल थेरेपी करी जाए, या दोनों की ज़रूरत है तो दोनों साथ में करी जाए, तब ADHD का बच्चा जो है वो सेटल हो जाता है। पर ये सब हम तभी कर सकते हैं जब हमने अपने बच्चे की पूरा असेसमेंट कराया हो, आईक्यू, ADHD, ज़रूरत हो तो एजुकेशन, हमेशा हम मैम लिखते हैं need, if needed. If needed का मतलब है कि अगर ज़रूरत पड़े तभी एजुकेशन असेसमेंट कराया जाए। और ओटी असेसमेंट, जब असेसमेंट करेंगे फाइनल इम्प्रेशन निकल के आएगा, उससे हमें मालूम पड़ेगा कि हमें बच्चे के साथ कौन-कौन से इंटरवेंशन करने हैं, कौन से थेरेपिस्ट के साथ करने हैं, कितने समय के लिए करने हैं और बाद कितने समय के बाद हमें अपने बच्चे का रीअसेसमेंट कराना है। तो ये फ़ायदा होता है एक टेस्टिंग कराने।
तो दोस्तों बेसिकली ये इस तरह से हो गया कि जैसे आपने ब्लड टेस्ट कराया तो उसमें आपने खून की जांच कराई जिसमें आपने हीमोग्लोबिन चेक किया कि खून की कमी तो नहीं है, आपने थायराइड चेक कराया कि थायराइड नॉर्मल है कि नहीं, लिवर टेस्ट कराया, किडनी टेस्ट कराया, ब्लड शुगर टेस्ट कराया। ऐसा भी तो हो सकता है कि सारे टेस्ट ठीक हों, सिर्फ ब्लड शुगर में प्रॉब्लम हो। ऐसा भी हो सकता है कि खून की कमी हो और साथ में कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा हो, तो कई सारे कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। उसी तरह प्रोफेशनली अगर बहुत ही क्लियर कट लग रहा है तो प्रोफेशनल सिर्फ ADHD के लिए ही कहेगा, लेकिन अगर थोड़ी सी भी कंफ्यूजन है तो उसमें बेटर है कि बच्चा अभी छोटा है और जो थेरेपी या जो मेडिसिन वाला पार्ट भी है वो बहुत लंबा चलने वाला है, तो बहुत लंबे में ज़्यादा नुकसान होगा कि फालतू की थेरेपी हो रही है या फालतू की मेडिसिन चल रही है जिसके बिना भी काम चल सकता है। तो अगर एक अच्छा बेसलाइन असेसमेंट होगा और उसके बाद कुछ महीने की थेरेपी होगी या हो सकता है दवाई की भी ज़रूरत पड़े, तो हम जो है उसे बेटर ढंग से देख पाएंगे। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मेरी तरफ से और सारिका मैम की तरफ से धन्यवाद।